हेलो डियर फ्रेंड्स स्वागत है अपने चैनल एपिन क्लासेज में दोस्तों आज मैं वह टॉपिक लेकर आया हूँ जो आपके क्लास 10 और 12 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्लास 5 यह स्वालू के लिए में इंपॉर्टेंट है उसी तरह सी जू मैं यही टॉपिक लेखिय करेके आया हूं नहींुत के लिए इंपॉर्टेंट है कोचिंग ठीक है आप जो है आप इस चीज को बहुत ही अच्छे से समझ लीजे बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है दोस्तों ठीक है और इसके बाद आपको कोई कंफूजन नहीं होगा मैं आपको इजवास की गाइंटी देता हूँ बस लेकिन आपको ये काम करना है अंता घव लिखिए इसके नियम लिखिए अब इसके ध्यान दीजे दो नियम है इसके ठीक है एक तो पहला दूसरा दूसरा जो है दूसरे वाले नियम को हम कहते है स्नेल स्लो क्या कहते है इसनेल का नियम ठीक है तो ध्यान दीजे पहले देखिए जब प्रकास एक पारदर्सी माध्य पारवेश करता है तो दूसरे माध्यम में जाने पर इसका वेग ध्यान दीजे एक माध्यम आपका यह देखिए एक माध्यम यह है दूसरे माध्यम में जाता है तो इसके देखे किस-किस में अंतर आएगा वेग और दिसा में ध्यान दीजे जो इसकी वेव थी ठीक है इसका जो वेग है यहाँ पर जादा है यहाँ पर आने पर कम हो गया है दोस्तों अब वो तो भारी और हलके के उपर यहाँ पर डिपेंड है ठीक है भारी और हलके पर ये मारी, बदल जाती है दोस्तों, ठीक है? तो इसे हम क्या कहते है, इस वो प्रकास का अपवर्तन कहते हैं, फिर से समझ लीजे, जब कोई भी प्रकास की किरिनन, ठीक है, प्रकास एक पारदरसी मीडियम से, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, तो जो उसके वेग और धिसा में परिवर्तन होता है, वही दोस्तों हमारा होता है, प्रकास का अपवर्तन, ठीक है, अब इस फ्षीगर को आप ध्यांजे समझे पहले, देखिए, यह हमारा एक क्या है, मीरर है, ठीक है, यहाँ पर हमने एक मीडियम लिया हुआ है, यह आपको एक लाइन है, जो स सगन है, और यह हमारा प्रितक कारी क्या है, तल है, प्रितक कारी मतलब इन दोनों को विभाजित कर रहा है, ठीक है, यानि को अलग कर रहा है इन दोनों को, और यह मेरा क्या है, नॉर्मल है, यह अभिलंब है हमारा, ठीक, आप ध्यान दीजे पहला नियम इसका, तो अपव अपदन बिंदू पर यही आपतन क्या है दोस्तों बिंदू है अपदन बिंदू पर खीचा गया अभिलंब तीनो एक ही तल में इस्थित होते हैं अभिलंब तीनो एक ही तल में इस्थित होते हैं ध्यान दीजी अब दूसरा नियम ध्यान दीजे दूसरा नियम आपको आपसे पूसकता है और ऐसे आपको डिफाइं करने के लिए दे सकता है तो देखें दो माध्यमों के लिए एक निश्चित तरंग धैजर अत्वा रंग के प्रकास के लिए अपतन कोण की जा यानि साइन आई तथा अपवरतन कोण की जा अपवरतन कोण की जा अमारी क्या होगी साइन आर होगी यदि अपातन कोण आई ठीक है यदि अपातन कोण आई अब कोण आई देखिए यह है हमारा और कोण आर हमारा यह है ठीक है तो अपातन कोण आई वह अपवरतन कोण ठीक है अपवरतन कोण आर है तो साइन आई भाई साइन आर इकोईल्टू होगा नेतांग ठीक है तो नेत माध्यम के अपवरतांग को थिक है इस नेतांग को पहले माध्यम के सापेग्ष दूसरे माध्यम का अपवर्टांग कहते हैं क्या कहते हैं अपवर्टांग कहते हैं यदी पहले थीक है यदी पहले वह दूसरे माध्यम को एक वह दो से प्रदर्शित करें तो प्रदरशित करें तो माध्यम 1 के सापेक्श क्या है माध्यम 1 के सापेक्श माध्यम का अपवरताग होगा 1 and 2 लिखा जाएगा और ये क्या हो जाएगा दोस्तो 1 and 2 मतलब and 2 upon and 1 और यही हमारा sign i upon sign r के बराबर है यानि एक के सापेक्ष में दूसरा ठीक है एक के सापेक्ष में दूसरा ठीक है एक के सापेक्ष में दूसरा ठीक है अब ऐसे भी लिख सकते हैं यहां पर वन और यहां पर टू तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यही हमारा साइन आई भाई साइन यही हमारा स्नेल का नियम है दोस्तों तो आपको दोस्तों हमारी वीडियो कैसी लगी आपको लाइक करके चैनल को कमेंट करके जानको सब्सक्राइब करें दोस्तों और नोटिकेशन बेल को टैप करिएगा ठीक है बहुत इंपॉर्ट टॉपिक था प्लास 10 और 12 दोनों के लि